ओके बच्चों, आज की क्लास में ecosystem के रिगार्ड हम लोग बात करेंगे कंपोनेंट्स ऑफ ecosystem. क्या क्या कंपोनेंट्स है ecosystem के आज डिस्कस करेंगे। कंपोनेंट्स की अगर बात करेंगे तो कंपोनेंट्स में, ecosystem के कंपोनेंट्स में दो तरह के कंपोनेंट्स होते हैं, लिविंग कंपोनेंट और non living component. <clears throat> Living component को हम लोग बायोटिक कंपोनेंट बोलते हैं और नॉन लिविंग कंपोनेंट को अबायोटिक कंपोनेंट बोलते हैं। तो पहला तो हमारा होगा अबायोटिक कंपोनेंट, अबायोटिक या फिर इसको हम लोग बोल सकते हैं नॉन लिविंग फैक्टर्स, या फिर इसको बोल सकते हैं non living factor, non living factors. और दूसरा जो पहलू होगा ये बायोटिक कंपोनेंट्स होंगे। बायोटिक कंपोनेंट्स इसको हम लोग बोलते हैं लिविंग फैक्टर। कैसा फैक्टर? Living factor. तो ये दो फैक्टर्स होंगे, कंपोनेंट्स होंगे ecosystem के। एक होगा बायोटिक कंपोनेंट्स और दूसरा होगा अबायोटिक कंपोनेंट्स। पहला <clears throat> अबायोटिक नॉन लिविंग कंपोनेंट्स और दूसरा बायोटिक कंपोनेंट्स, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, लिविंग कंपोनेंट्स बोलेंगे, है ना। तो यहाँ पे नॉन लिविंग फैक्टर्स में क्लाइमेटिक हो सकता है, एडेफिक हो सकता है या फिर टोपोग्राफिक हो सकता है। तीन फॉर्म्स में हो सकते हैं नॉन लिविंग या फिर अबायोटिक कंपोनेंट्स। क्या क्या होंगे तीन फैक्टर्स, ये इस तरह से हम लोग देखेंगे तीन फैक्टर्स को। एक फैक्टर्स होंगे climatic factors, climatic factors, climatic factors बोलेंगे। दूसरा जो होगा इडेफिक फैक्टर्स, सॉइल से रिलेटेड इडेफिक फैक्टर। तीसरा जो फैक्टर फैक्टर्स होगा टोपोग्राफिक फैक्टर्स, टोपोग्राफिक फैक्टर्स, है ना। इडेफिक, क्लाइमेटिक और टोपोग्राफिक फैक्टर्स। पहला क्लाइमेटिक फैक्टर्स में टेम्परेचर आ जाएगा, लाइट आ जाएंगे, वाटर आ जाएगा, विंड आ जाएंगे। ये हमारा किस में आएगा, क्लाइमेटिक फैक्टर्स में। तो क्लाइमेटिक फैक्टर्स के एग्जांपल्स को लिख लेते हैं। टेम्परेचर, ये हो जाएंगे वाटर, है ना। क्लाइमेट वाटर डिपेंड करेगा, लाइट, वाटर, विंड, लाइट, है ना, विंड, ये सारी चीज़ें हमारा क्या होगा, क्लाइमेटिक फैक्टर्स, फैक्टर्स होंगे। टेम्परेचर होगा, वाटर होंगे, लाइट होगा, विंड होगा, ये सारा हमारा क्लाइमेट है ना, एनवायरमेंटिक, एनवायरमेंटल फैक्टर्स होगा, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्लाइमेटिक फैक्टर्स बोलेंगे। टेम्परेचर, एनवायरनमेंट का क्या इफेक्ट पड़ता है, वाटर, लाइट, विंड। दूसरा फैक्टर्स है इडेफिक फैक्टर्स, ये सॉइल से रिलेटेड है, एसोसिएट विथ सॉइल। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, ये एसोसिएटेड होता है, एसोसिएटेड विथ सॉइल, सॉइल से एसोसिएटेड होता है। इडेफिक मीन्स ही सॉइल होता है, है ना, एसोसिएटेड विथ सॉइल, किसके साथ ये एसोसिएट होंगे, सॉइल से रिलेटेड जो फैक्टर्स होंगे अबायोटिक में, उसको हम लोग इडेफिक फैक्टर, इडेफिक फैक्टर्स बोलते हैं। ओके, लास्ट हमारा है topographic, uh, factors, topographic abiotic factors. तो टोपो, <clears throat> अ, टोपोबायोग्राफिक में हमारा क्या-क्या आएगा, फिजिकल फीचर्स आएंगे। क्या-क्या आएंगे, फिजिकल फीचर्स में, फिजिकल फीचर्स में, फिजिकल फीचर्स में हमारा क्या-क्या आएगा, स्लोप हो गया, माउंटेन्स हो गए ऊंचे ऊंचे, प्लेन्स हो गए, ये सारे हमारा फिजिकल फीचर्स में आएंगे। क्या-क्या, स्लोप, ये हमारा पहला क्या होगा, स्लोप, वैली, है ना, स्लोप, वैली, प्लेन्स, ये सब आ जाएंगे फिजिकल फीचर्स में, ये सारे सब आ जाएंगे। स्लोप आ जाएंगे, वैली आ जाएंगे, माउंटेन्स आ जाएंगे, प्लेन्स आ जाएंगे, है ना, एक और है माउंटेन्स। ये सारी चीज़ें हमारा फिजिकल फैक्टर्स में आएगा, है ना। एक सॉइल से रिलेटेड और फिर एक क्लाइमेट इन्वायरमेंट। तो temperature, water, light, wind, edaphic में सॉइल और टोपो ग्राफिक में फिजिकल फीचर्स में स्लोप, वैली, प्लेन्स, माउंटेन्स, ये सारी चीज़ें आएंगे।
ओके, कंपोनेंट्स ऑफ ecosystem में ये सारे हमारे क्या हो गए, Abiotic Components में हो गए, है ना। टेम्परेचर, वाटर सब अबायोटिक कंपोनेंट है। एसोसिएट विथ सॉइल, सॉइल भी क्या है, अबायोटिक फैक्टर्स है। टोपोग्राफिक फैक्टर्स है ना, टोपोग्राफिक अबायोटिक फैक्टर्स में स्लोप आ जाएंगे, वैली आ जाएंगे, प्लेन्स आ जाएंगे, माउंटेन्स आ जाएंगे, सारे अबायोटिक फैक्टर्स होंगे, है ना। बायोटिक फैक्टर्स हमारा कौन-कौन सा होगा, प्रोड्यूसर हो जाएंगे, कंज्यूमर हो जाएगा, डिकम्पोजर हो जाएंगे, ये सब क्या होंगे, बायोटिक फैक्टर्स में हो जाएंगे। तो बायोटिक फैक्टर्स को हम लोग अगर बात करें तो सबसे पहले हमारा कौन आएगा, ये प्रोड्यूसर आएगा। प्रोड्यूसर जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑटोट्रोफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं प्रोड्यूसर को, ऑटोट्रोफ्स बोलते हैं। दूसरा हमारा प्रोड्यूसर के बाद कंज्यूमर आ जाएंगे, है ना, ये फर्स्ट हो जाएंगे। दूसरा कंज्यूमर हो जाएंगे। कंज्यूमर में हेटेरोट्रोफ्स आएंगे, जितने भी हेटेरोट्रोफ्स हैं। तीसरा जो होगा, तीसरा हमारा क्या होगा, डिकम्पोजर होंगे, जिसको हम लोग सेप्रोफाइट बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें होंगी। प्रोड्यूसर क्या कहलाएगा, ऑटोट्रॉफ्स कहलाएंगे, है ना। प्रोड्यूसर ऑटोट्रॉफ होंगे, कंज्यूमर हेटेरोट्रॉफ होंगे जो कंज्यूम करता है ऑटोट्रॉफ को। डिकम्पोजर कौन, कौन होंगे, जो ऑटोट्रॉफ को हेटेरोट्रॉफ को दोनों को क्या करता है, डाइजेस्ट करता है, डिकम्पोज करता है, है ना, मरने के बाद डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंस को सेप्रोफाइट, है ना, सेप्रोट्रोफ्स बोलते हैं। सेप्रोफाइट या फिर सेप्रोट्रोफ्स भी बोलते हैं इसको, सेप्रोफाइट्स और सेप्रोट्रोफ्स बोलते हैं। अच्छा, यहाँ पे जो बायोटिक फैक्टर्स है, लिविंग फैक्टर्स है, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, डिकम्पोजर, ये हमारा वन बाय वन अगर है तो देख लेते हैं। जैसे प्रोड्यूसर की बात करेंगे, प्रोड्यूसर क्या करता है, सिंथेसिस करता है अपना खाना, है ना, फूड खुद अपना फूड खुद से बनाता है, है ना, सिंथेसाइज देयर ओन फूड। कौन, प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करता है, दैट मीन सिंथेसिस करता है फूड को। दूसरा, ये प्रोड्यूसर <clears throat> रॉ मटेरियल्स में क्या यूज़ करता है, तो इनऑर्गेनिक मटेरियल्स का यूज़ करता है और उसको कन्वर्ट करता है ऑर्गेनिक फॉर्म्स में। यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन होती है। प्रोड्यूसर क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करता है और उसको कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करके शुगर में कन्वर्ट करता है। ओके, तो प्रोड्यूसर रिएक्शन करता है। रिएक्शन के लिए एनर्जी कहाँ से आता है, सनलाइट एनर्जी हो सकती है या फिर केमिकल एनर्जी हो सकती है। तो पहला हम लोग देखेंगे प्रोड्यूसर को।
प्रोड्यूसर ये सिंथेसिस क्या करेगा? फूड करेगा। सिंथेसाइज क्या करेगा? सिंथेसाइज फूड, है ना। प्रोसेस यहाँ पे होती है फोटोसिंथेसिस। यहाँ पे ये प्रोड्यूसर रॉ मटेरियल्स में यूज़ क्या करता है? यूज़ करता है रॉ मटेरियल में इनऑर्गेनिक सब्सटेंस का, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस का, है ना। रॉ मटेरियल्स में इनऑर्गेनिक सब्सटेंस का क्या करता है? यूज़ करता है। इस इनऑर्गेनिक मटेरियल्स को, रॉ मटेरियल्स जो इनऑर्गेनिक सब फॉर्म्स में होता है, इनऑर्गेनिक, इसको किसमें कन्वर्ट करता है? ऑर्गेनिक फॉर्म्स में, ऑर्गेनिक फॉर्म्स में। Inorganic forms carbon dioxide water हो जाता है, सिंथेसिस इससे फूड का करता है। यही फूड ऑर्गेनिक फॉर्म्स होता है, C six H twelve O six, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? ग्लूकोज बोलते हैं। तो ये यहाँ पे क्या होती है? प्रोड्यूसर का फंक्शन होता है। अब ये जो प्रोड्यूसर है, जो ऑटोट्रॉफ है, खुद का खाना खुद से बनाता है, synthesize their own food, autotroph. तो यहाँ पे रॉ मटेरियल्स में कार्बन डाइऑक्साइड वाटर यूज़ करता है। प्लांट ग्रीन होता है, है ना। ग्रीन प्लांट में क्लोरोफिल पिगमेंट्स होता है, सनलाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करने की सलाहियत होती है। तो ये क्या करता है? फॉर्मेशन किसका करता है? कार्बन डाइऑक्साइड वाटर का यूज़ करता है और फॉर्मेशन शुगर का करता है, ग्लूकोज का करता है, C six H twelve O six. अब यहाँ पे जो रिएक्शंस होंगी, है ना, प्रोसेस होगा, सिंथेसिस होंगी, तो एनर्जी यूज़ होगा। यहाँ पे एनर्जी कौन सा यूज़ होगा? सन की एनर्जी या फिर केमिकल एनर्जी। तो एनर्जी कौन सा यूज़ होता है वो हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे रिएक्शंस होगी, सिंथेसिस होगा, तो एनर्जी यूज़ होगा, रिएक्शंस प्रोडक्ट में जाएंगे, रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे। तो एनर्जी में फोटोन एनर्जी, लाइट एनर्जी हो सकती है या फिर केमिकल फॉर्म से एनर्जी हो सकता है, है ना। सनलाइट की एनर्जी हो सकती है या फिर केमिकल की एनर्जी हो सकती है, है ना। तो अगर सनलाइट की एनर्जी यूज़ होती है और सिंथेसिस होता है फूड, तो यहाँ पे इस <clears throat> process को बोलेंगे फोटो ऑटोट्रॉफ्स। क्या बोलेंगे? Photo autotrophs, photo autotrophs.
और यहीं पे अगर केमिकल एनर्जी की यूज़ होगी उसको क्या बोलेंगे, कीमो ऑटोट्रोफ्स बोलेंगे, कीमो ऑटोट्रोफ्स, है ना। यहाँ पे केमिकल सब्सटेंस का यूज़ होगा, यहाँ पे लाइट एनर्जी फोटोन का यूज़ होगा, है ना। ये इनऑर्गेनिक सब्सटेंस ऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट होंगे तो रिएक्शंस रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा। यहाँ पे चाहे तो सनलाइट एनर्जी यूज़ होगा या फिर केमिकल एनर्जी, चाहे तो सनलाइट एनर्जी या फिर केमिकल एनर्जी यूज़ होगा। इस इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को ऑर्गेनिक फॉर्म्स में ये कन्वर्ट करेगा। ओके, तो प्रोड्यूसर क्या करता है, सनलाइट एनर्जी का या फिर केमिकल एनर्जी का यूज़ करता है, खुद के लिए खाना बनाता है। यहाँ पे अगर सनलाइट एनर्जी फोटो ऑटोट्रोफ्स की बात करें तो एग्जाम्पल में क्या-क्या एग्जाम्पल आ जाएंगे हमारा, ग्रीन प्लांट आ जाएंगे, है ना, जो प्रोसेस करता है क्या, फोटोसिंथेसिस या फिर फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया हो जाएंगे, ब्लू ग्रीन अलगी जिसको बोलते हैं, है ना, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया। एग्जाम्पल में क्या हो जाएंगे, ग्रीन प्लांट हो जाएंगे। क्यों ग्रीन प्लांट को ही बोलेंगे, ग्रीन प्लांट को ही क्यों बोलते हैं, क्योंकि इस ग्रीन प्लांट में क्लोरोफिल पिगमेंट्स होता है, ग्रीन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स जिसको बोलते हैं। तो ग्रीन प्लांट फोटो ऑटोट्रोफ्स होंगे, सनलाइट एनर्जी का यूज़ करेगा, इनऑर्गेनिक को ऑर्गेनिक में कन्वर्ट करेगा। दूसरा फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होंगे, ये तो पहला होगा। दूसरा फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, और इस बैक्टीरिया को क्या बोलते हैं, <clears throat> ब्लू ग्रीन अलगी, है ना, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया। तो ये लाइट एनर्जी का यूज़ करता है। कौन, चाहे तो ग्रीन प्लांट होगा या फिर फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जिसको ब्लू ग्रीन अलगी बोलते हैं, वो सनलाइट एनर्जी का यूज़ करेगा, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को कन्वर्ट करेगा ऑर्गेनिक सब्सटेंस में। केमिकल है ना एनर्जी का यूज़ करके जो अपना खाना खुद से बनाता है, जो कीमो ऑटोट्रोफ कहलाता है। यहाँ पे कौन सा ऑर्गेनिज्म होता है, यहाँ पे कीमो ऑटोट्रोफिक बैक्टीरिया होता है। एग्जाम्पल यहाँ पे देखेंगे, कीमो ऑटोट्रोफिक बैक्टीरिया, जिसको हम लोग बोलते हैं nitrogen fixing bacteria, nitrifying bacteria. Bacteria, nitrifying bacteria, ये कीमो ऑटोट्रोफ होता है। ओके, प्रोड्यूसर यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं photo autotrophs, chemo autotrophs, producer. ये जो प्रोड्यूसर होता है इसको हम लोग <clears throat> कन्वर्टर्स भी बोल सकते हैं, ट्रांसड्यूसर भी बोलते हैं। तो एक पॉइंट यहाँ पे हम लोग मेंशन करेंगे, ऐड करेंगे, producer are also known as, also known as क्या बोलते हैं, ट्रांसड्यूसर, क्या बोलते हैं, कन्वर्टर्स, इसको ट्रांसड्यूसर भी बोलते हैं। ये सारी चीज़ें बोलते हैं, है ना। ये जो प्रोड्यूसर होता है फोटो ऑटोट्रॉफ्स या फिर <clears throat> photo autotrophs, ये लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये प्रोड्यूसर क्या करता है, लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, है ना, केमिकल एनर्जी, इसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। <clears throat> और किस तरह से कन्वर्ट होता है, केमिकल एनर्जी स्टोर किसमें होता है, store in bonds of sugar. ये केमिकल एनर्जी स्टोर होता है इन बॉन्ड्स ऑफ शुगर, है ना। शुगर में क्या होता है, कार्बन कार्बन बॉन्ड होता है, यहीं पे स्टोर होती है एनर्जी बॉन्ड फॉर्म में। ओके, <clears throat> अब यहाँ पे ये जो terrestrial ecosystem है या फिर एक्वेटिक, एक्वेटिक ecosystem है, प्रोड्यूसर में terrestrial ecosystem चीफ प्रोड्यूसर होता है वुडी एंड हर्बेसियस प्लांट, है ना, चीफ प्रोड्यूसर। और aquatic ecosystem में फाइटोप्लांकटन और हायर प्लांकटन, ये क्या होता है, चीफ प्रोड्यूसर होता है। तो प्रोड्यूसर में क्या-क्या टाइप्स हम लोग देखेंगे terrestrial ecosystem में और aquatic ecosystem में। प्रोड्यूसर में ecosystem की बात करेंगे, terrestrial ecosystem की, terrestrial ecosystem और दूसरा aquatic ecosystem. Terrestrial ecosystem में चीफ प्रोड्यूसर जो होता है चीफ प्रोड्यूसर लैंड में क्या क्या होता है? वुडी प्लांट या फिर वुडी प्लांट या फिर कह सकते हैं हर्बेसियस प्लांट, हर्ब्स, हर्बेसियस प्लांट, ये हमारा चीफ प्रोड्यूसर होगा। एक्वेटिक ecosystem में जो प्रोड्यूसर होगा फाइटोप्लांकटन या हायर प्लांट्स, ये हमारा क्या होगा? terrestrial ecosystem में chief producer woody plant, herbaceous plant, aquatic ecosystem में phytoplankton and higher plant. Next class में हम लोग देखेंगे कंज्यूमर को। सेकंड, पहला क्या था? प्रोड्यूसर, सेकंड हम कंज्यूमर देखेंगे। Okay, next class. Okay, thank you.